अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन भी बहुत बढ़िया है, compound interest से रिलेटेड क्वेश्चन है और बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन हाँ कॉमन सेंस क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा तो बनेगा, नहीं तो कहीं ना कहीं मिस्टेक कर सकते हैं, फर्स्ट टाइम में नहीं बन सकता है। compounded quarterly लिखा है ना यहाँ, ध्यान दीजिएगा, पचास हजार रुपये है टोटल प्रिंसिपल, बारह परसेंट रेट है, छः महीना के लिए दे रहा है। compounded quarterly है, रेट है बारह परसेंट पर एनम था, पर एनम था, लेकिन हमें क्वार्टरली निकालना है तो रेट हो जाएगा बारह परसेंट भाग चार बराबर तीन परसेंट हो जाएगा क्वार्टरली। हमको क्वार्टरली चाहिए ना, तो क्वार्टरली के लिए तो चार से भागा लगाना पड़ेगा, तो तीन परसेंट हो गया रेट। ठीक है, अब एन की वैल्यू कैसे निकालेंगे, तीन तीन महीना पे compound रेट लगा, छः महीना है तो दो बार ना होगा, ठीक, दो बार, तो हम लोग दो बार निकालेंगे, यानी कि पचास हज़ार टोटल प्रिंसिपल है आपका, हो गया प्रिंसिपल, तीन परसेंट तीन परसेंट तीन परसेंट कितना होगा, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ यहाँ हो जाएगा, और आ, इसका पंद्रह तीन पैंतालीस यहाँ टोटल जोड़ लो कितना आ जाएगा, तीस पैंतालीस, यानी इतना रुपये compound interest हो जाएगा। ऑप्शन नंबर तीस पैंतालीस, option number one, first option सही है, तीस पैंतालीस यानी तीन हजार पैंतालीस रुपये हो गए इक्कीस नंबर क्वेश्चन का आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो, तीस पैंतालीस, ये ठीक है, बेहतरीन एकदम।